हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग और स्वागत है आप सब लोगों का आज स्पेशल क्लास यानी कि EVS के कुछ नए नए क्वेश्चंस के साथ। तो जल्दी से सभी लोग आ जाइए, फटाफट क्लास स्टार्ट करते हैं। और आवाज़ क्लियर आ रही है ये बता दीजिए एक बार, मैं भी स्टार्ट कर लेता हूँ, देख लेता हूँ, सुन लेता हूँ कि आवाज़ क्लियर है या नहीं है। हाँ चलिए, आवाज़ तो क्लियर है, तो स्टार्ट करते हैं आज की class. Anjali Prajapati ji good afternoon. तो आज क्लास में आपको क्या मिलने वाला है और एक सरप्राइज भी है, अच्छा सा प्यारा सा। महादेव की कृपा सब पर बनी रहे और इसी तरीके से प्रिपरेशन के नए नए मौके मिलते रहें। तो देखिए, आप इस वक्त हैं Teaching Exams के बेस्ट चैनल hello teachers पर, जो Unacademy का एक हिस्सा है और Unacademy के बारे में आप जानते ही हैं, मेरे बारे में ये आप जानते हैं और Unacademy एप्लीकेशन पर आप मुझे मेरे नाम से सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। क्या यहाँ पर आपको मिलता है? तो Unacademy के ऐप पर आपको मिलती हैं डेली लाइव क्लासेस। आप टेस्ट और क्विजेस करते हो, एक स्ट्रक्चर्ड कोर्स पढ़ते हो और आपको मिलता है अनलिमिटेड एक्सेस। अनलिमिटेड एक्सेस मतलब कि आप जब एक बार कोई Subscription लेते हैं तो उसके बाद आपको उस टाइम पीरियड के अंदर सभी पेड यानी कि प्लस क्लास देखने को मिलती हैं, चाहे वो CTET हो, uptet हो, केवीएस हो, reet हो, D triple S B हो, कोई भी क्लास हो जो चल रही है। Free classes of course YouTube पर मिलती हैं और एप्लीकेशन पर जो स्पेशल क्लास प्रोवाइड करवाई जाती हैं वो फ्री क्लास मिलती हैं। नए कोर्स स्टार्ट हो रहे हैं, रिसेंटली जो चल रहे हैं, सब कुछ एप्लीकेशन पर एक एक करके आप देख सकते हैं। सिलेबस क्या कवर करवाया जा रहा है, डे फर्स्ट से लेके लास्ट डे तक पूरा कंप्लीट सिलेबस मिलता है। प्रिपरेशन को कर सकते हो अच्छे से, प्रिपरेशन को ट्रैक कर सकते हो कैसे, तो फ्री मॉक टेस्ट से प्रिपरेशन को ट्रैक कर सकते हो। Mock test code, mock test को अनलॉक करने का जादुई कोड आपको पता है, एमएसएम आपको मिलता है। Unacademy ऐप का क्या एडवांटेज है, शेड्यूल्ड प्री डिसाइडेड रहता है, रैंडमली क्लास नहीं होती है, लैंग्वेज बैरियर नहीं है, विभिन्न प्रकार के अलग-अलग भाषा में आप चीज़ों को देख सकते हो, समझ सकते हो, वीडियो लाइव देख सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो। और प्लस Subscription पर आना है तो एक महीने से लेकर के दो साल तक अकॉर्डिंग टू your needs, आपकी जरूरत के हिसाब से आप बैच ले सकते हो। जादुई कोड सब पर काम करेगा, एम एस एम, और उसके बाद कॉइन्स का एडिशनल डिस्काउंट टेन परसेंट। तो ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट के बाद एक साल का अगर आप बैच लेते हैं तो वो अट्ठावन सौ रुपये में, और दो साल का बैच, सॉरी एक साल का बैच अड़तालीस सौ में, दो साल का बैच अट्ठावन सौ में आपको मिलता है। ठीक है।
और प्लस पर क्या फायदा है? प्लस पर एजुकेटर से इंटरेक्ट करते हो, डाउट क्लियर कर सकते हो, पिक खींच करके भेज सकते हो, तो आप वहां पर डाउट क्लियर कर पाते हैं। लाइव पोल में पार्टिसिपेट करते हो, टेस्ट क्विज करते हो, अपना आपको कंपेयर करते हो, पीडीएफ डाउनलोड कर लेते हो, ठीक। बिल्कुल रूपम यादव माधुरी जी गुड आफ्टरनून। और यूपी TET का बैच शुरू हो रहा है 12 मार्च से, इसमें आप एनरोल्ड हो सकते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ कहा ना, महादेव की कृपा बनी रही, प्रिपरेशन के नए मौके मिलते रहें, तो भाई देखो Unacademy टीईटी Subscription पर आपको फ्री टेस्ट सीरीज मिल रही है। Unacademy एप्लीकेशन डाउनलोड करिए अगर नहीं करी है, और वैसे तो करी ही होगी आप लोगों ने, <coughs> तो उस पर जाकर के देखिए फ्री टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएगी। लिंक आपको ऑलरेडी मैंने जो लिंक है वो शेयर किया कर दिया है टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है। और इसके साथ ही साथ आप hello Teachers के कम्युनिटी पोस्ट पर भी देख सकते हैं, इसका लिंक वहां पर भी आपको मिल जाएगा। पहले से 31 मार्च के बीच में डेली लिखा हुआ है, देखिए एवरीडे एट 12 पीएम, 12 बजे आपका क्या होने वाला है, टेस्ट होने वाला है। तो टेस्ट के लिए प्रिपेयर हो जाइए, नए नए क्वेश्चंस के लिए प्रिपेयर हो जाइए, ठीक। तैयार है सब लोग? आज के क्वेश्चंस के लिए भी तैयार हो जाइए। MCQ 19 चल रहा है। और अपने दोस्तों को ना एक बार शेयर वेयर कर दिया करो यार, बार बार कहने का मौका ना मिले यार, फास्ट रखा हुआ है, कितनी एनर्जी लॉस करवाओगे। <laughs> तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। ये रहा पहला प्रश्न। अरे प्रश्न नहीं, ये तो जादुई कोड आ गया है 10%। ये रहा पहला प्रश्न, acid rain are produced by, अम्ल वर्षा किसके द्वारा प्रोड्यूस होती है? Acid rain are produced by excess of N O and S O from burning fossils fuel, N O और एस ओ के जीवाश्म ईंधन को जलाने के द्वारा, excess of H N O three by industry और कोल, कोयले और उद्योगों के द्वारा। उसके बाद क्या बोला, कार्बन डाई, कार्बन मोनोऑक्साइड रिलीज करते हैं उसके द्वारा, या फिर कार्बन डाइऑक्साइड जो एनिमल रिलीज करते हैं श्वसन के द्वारा, उसके द्वारा। बताइए एसिड रेन, एसिड रेन के बारे में मैं काफी सारी चीजें बता चुका हूं। एसिड रेन का कंसेप्ट किसने दिया था, यानी कि acid rain term coined by, तो बताइए एसिड रेन किसके द्वारा कॉइन किया गया था, किसके द्वारा बताया गया था, क्या रहेगा इसका सही जवाब, क्या होगा इसका आंसर? तो आंसर तो है पहला, ठीक है, आंसर सॉरी पहला लिखना है यहाँ पर, सही जवाब ए आपको मिल जाता है। एनओ और एसओ के एक्सेस के द्वारा, यानी कि एसओ और एनओ जब बड़ी मात्रा में उत्पादित होती हैं तो तब क्या होता है, तब एसिड रेन हमें मिलती है। और क्या बताया था मैंने आपको, मैंने आपको बताया था कि इसके फादर कौन है। भाई जो क्वेश्चंस मैं बता रहा हूँ उनको भी करते हुए चलिए। Father of acid rain, acid rain के फादर कौन है, पिता कौन है, तो इसके पिता मिल जाते हैं Robert A Smith. Robert A Smith acid rain के पिता के तौर पर जाने जाते हैं। देखिए ये हमें मिल जाता है अम्ल वर्षा, ठीक है, acid rain pH value less than five, जो फाइव लिखा है इसको अगर आप कर लें फाइव पॉइंट फाइव, पीएच वैल्यू कितना मिलती है हमें, pH value is less than five point five, ठीक है, पाँच पॉइंट पाँच से कम होती है। और क्या क्या मिक्सचर रहता है वहां पर, सल्फ्यूरिक एसिड मिक्स रहता है और नाइट्रिक एसिड मिक्स रहता है। तो एसिड रेन में ये दोनों अम्ल जो है वो मिक्स रहते हैं। और क्या मिलता है, और यहाँ पर oxide mainly produce by the combustion of the fossils fuel, ठीक है, फॉसिल फ्यूल के द्वारा, सिमिलेटरी उद्योग के द्वारा, पावर प्लांट्स, ऑटोमोबाइल, इनके द्वारा ये निकलते हैं। क्या, तो देख लो सल्फर के ऑक्साइड होंगे या फिर नाइट्रेट के ऑक्साइड होंगे, सल्फर या नाइट्रेट के ऑक्साइड यहाँ पर मिल जाते हैं। तो सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रेट ऑक्साइड, ठीक है। अगला point, which is not a pollutant normally, सामान्य तौर पर प्रदूषक नहीं माना जाता इसे। Hydrocarbons, carbon dioxide, carbon monoxide, sulphur dioxide, सामान्य तौर पर इसको प्रदूषण की कैटेगरी में नहीं रखा जाता। तो विशेष परिस्थिति कब होती है, यानी कि इसको अगर यूं कह लें कि प्रदूषक कब माना जाता है, सामान्य तौर पर नहीं माना जाएगा तो भाई माना कब जाएगा, ये होगा विशेष दशा में। विशेष दशा कब होता है, जब इसकी मात्रा अत्यधिक हो जाए, ठीक है, अत्यधिक मात्रा में जब ये हमारे वायुमंडल में पहुंचता है तब हम इसको प्रदूषण की कैटेगरी में मानते हैं। आंसर बताइए जल्दी से, देख लूं मैं एक बार लैपटॉप में भी आपके कमेंट। चलो हाँ बताएंगे यहाँ पर रॉबर्ट स्मिथ, अनीता ने ए बताया है, हाइड्रोकार्बन्स बता रहे हैं भाई, बाकी भी जल्दी बताते हुए चलेंगे।
क्या मिलने वाला है answer? Priya Jaiswal, good evening Priya ji. ठीक है, तो आंसर ध्यान रखना CO2, कार्बन डाइऑक्साइड। आप बोलोगे सर जी कैसे बोल रहे हो आप, ये गलत करवा दिया हमारा। तो मैंने क्या बोला, क्यों मैं इस पर इतना जोर डाल रहा हूं कि सामान्य रूप, सामान्य रूप, सामान्य रूप। मैं क्या बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूँ सामान्य तौर पर नहीं माना जाता यार। हम बोलते हैं अरे यार वो बड़ा अच्छा इंसान है जब तक कि ऐसा ना हो जाए। वो बहुत ही पोलाइटली बात करता है जब तक कि उसे भूख ना लग जाए। भूख लगते ही वो क्या होता है, बिल्कुल मतलब सर, सर पर सींग लगाकर मारने को निकल जाता है। सुनते हो ना ऐसी बातें? तो वो विशेष परिस्थिति हो जाती है। तो ये यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड के साथ है। कार्बन डाइऑक्साइड प्रदूषक नहीं मानी जाती, लेकिन हमने यार इतनी कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ दी, इसकी मात्रा बढ़ती जा रही, बढ़ती जा रही, तो कुछ तो नुकसान पहुंचेगा आपको। माना कि यार पूरी कचौड़ी बड़ी फेमस है, तो कितनी पूरी कचौड़ी खाओगे? दो, चार, पाँच, सात, दस, पंद्रह, इसका मतलब ये थोड़ी कि दो सौ, चार सौ खाते ही रहोगे, खाते ही रहोगे, परेशानी होगी फिर। वही यहाँ पर भी है। बात समझ में आ रही है सबको? हाँ, वायुमंडल में 0.4 कार्बन डाइऑक्साइड हो। हाँ बिल्कुल प्रिया, पहले 0.3 थी, हमने इतनी छोड़ी 0.4 होनी शुरू हो गई है वो। तो सामान्य रूप से हमें नहीं माना जाता, जबकि hydrocarbon, carbon monoxide, sulphur dioxide, ये थोड़ी भी मात्रा हो तो प्रदूषक माने जाते हैं। ठीक है, क्लियर पॉइंट। तो ये यहाँ पर ध्यान रखना, जैसा क्वेश्चन उसके हिसाब से लैंग्वेज चेंज हो जाती है। The common gaseous pollutant are oxide of the carbon CO and CO2, oxide of the nitrogen NO and NO2, oxide of the sulfur SO2 and SO3. All these together contribute 90% of global air pollution. पूरी दुनिया में एयर पॉल्यूशन सबसे ज्यादा कार्ब, कार्बन के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड और सल्फर के ऑक्साइड करते हैं। Out of these CO2 is not polluted normally, देखो नॉर्मली लिखा हुआ है। The green plant by photosynthesis the CO2 and O2 ratio in the air is great extent, ठीक है, रेशियो बरकरार रहता है फोटोसिंथेसिस के द्वारा, लेकिन हमने इतनी ज्यादा प्रॉब्लम कर दी है ना कि दिक्कत होनी शुरू हो गई है। ठीक है, ये यहाँ पर हम देख लेते हैं। चलिए अनुराग जी गुड इवनिंग, हर हर महादेव, शिवरात्रि का पर्व मुबारक हो। अगला पॉइंट देखेंगे क्या है। ये लो यहाँ पर भी आंसर बता रही है। अरे यार इसको समझाना पड़ेगा कि अरे डिस्क्रिप्शन में तो आंसर ना लिखे कम से कम। चलो जी, तो अगला पॉइंट देखेंगे, ये आ चुका है। The upper part of sea या aquatic ecosystem content, aquatic ecosystem का अपर पार्ट। अब देखो समुद्र इस तरीके से समुद्र हमें मिल जाता है, ठीक है, ये लैंड पार्ट है और ये सारा का सारा क्या मिल जाता है हमें, ओशियन मिल जाता है।
ओशन मिल जाता है। अपर पार्ट का मतलब अप्रोक्सीमेट हम मान सकते हैं लगभग लगभग 200 मीटर की गहराई तक, ठीक है। उसके नीचे का जो पार्ट आता है वो लोअर पार्ट्स में चला जाता है। अब आप बोलोगे 200 मीटर ही क्यों लिखा सर जी? आंसर बिल्कुल ठीक है। यहाँ पर अनुराग, अनीता और रिंकी जी भी हैं। भाई रिंकी बहुत बढ़िया आंसर दिया आपने। चलो अगला पॉइंट देखेंगे तो क्या मिलता है हमें? आंसर ए है, प्लैंकटन्स। आंसर क्या है? प्लावक। 200 मीटर क्यों लिखा? समझो 200 मीटर क्यों लिखा गया मैंने, ठीक है। मैं 200 का 100 मीटर लिख सकता था, 400 लिख सकता था, 500 लिख सकता था। तो कारण 200 मीटर अप्रोक्सीमेट में कि समुद्र के तल में जो प्रकाश पहुंचता है, प्रकाश पहुंचता है, ठीक है, 200 मीटर तक समुद्र तल में रोशनी धूप की चली जाती है, उसके नीचे नहीं जा पाती, तो धीरे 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 डार्क अंधेरा होता चला जाता है। समझ में आ गया सर? बीच वाले भाग को क्या बोलते हैं? <laughs> देखो बीच वाला ये तो हो गया हमारा अपर सरफेस, सरफेस बीच वाला भाग अगर 200 मीटर से नीचे की ओर देखते हैं तो एक तरीके से ट्रांजेक्शनल पार्ट बोल दिया जाता है, ठीक है। तो वैसे तो अपर और लोअर दो ही पार्ट हमें मिलते हैं। बात क्लियर हो गई यहाँ तक। अगला पॉइंट, हैबिटेट इज, हैबिटेट क्या होता है? आवास क्या है, निवास क्या है? आवास क्या होता है? प्लेस, एक जगह जहां पर बाय फर्नीचर एंड फर्निशिंग्स, जहां पर फर्नीचर वर्नीचर खरीद सकते हो। Same as in ecosystem, ecosystem के जैसा होता है। Number of different organism live in a specific area, अलग अलग प्रकार के जीव जंतु एक जगह पर रहते हैं। Particular area inhabited by plants and animal, particular मतलब एक विशेष क्षेत्र जो कुछ पेड़ पौधे और जानवरों से मिलके बनता है। क्या रहेगा answer? Anurag C, Rinki C, Anita C, Pinky C, सबको मिर्ची लग गई सी, ऐसा लग रहा सी, पर तुसी सही बोले सी। तो आंसर क्या मिलेगा? आंसर है डी, नहीं सी लिखना है यहाँ पर, ठीक है। विभिन्न जीवों की संख्या, क्या बोला गया है? विभिन्न जीवों की संख्या, कोई एक विशेष जीव नहीं मिलते। हैबिटेट मतलब का मतलब क्या हो जाता है? इसका मतलब हो जाता है आवास। आवास क्या मिल जाता है?
एक मिनट देखिए जरा क्या बोला, अ पर्टिकुलर, अच्छा हाँ ठीक है, तो सी, सी नहीं डी बिल्कुल सही है। देखो क्या बोल रहा है ये, स्पेसिफिक एरिया नहीं होता ये, ठीक है, ये स्पेसिफिक एरिया नहीं होता है, एक विशेष क्षेत्र में रहने वाले जीव जंतु पेड़ पौधे नहीं, जो जानवर और पेड़ पौधों के द्वारा बनाया गया एक विशेष क्षेत्र आवास होता है। A particular area inhabited by plant and animal, जैसे कि ध्रुवीय भालू। ध्रुवीय भालू कहाँ पर पाया जाता है? ध्रुवों में पाया जाता है। तो जो ध्रुवीय भालू का इनहेबिटेड बना, ध्रुवीय भालू का जो आवास बना वो ध्रुव माने गए हैं, इसीलिए आंसर क्या है? डी आपको मिलेगा। आंसर क्या मिलेगा? डी पॉइंट मिलेगा। बात समझ में आ गई है? हाँ प्रिया जायसवाल डी था इनका, भाई बहुत बढ़िया। ठीक है, प्लांट्स एंड एनिमल्स की बात कर रहा है, वो जिस जगह पर पाए गए वो उनका आवास कहा जाता है। ठीक है, अगला, how an organism is suited to live in a particular place is called. ठीक, किसी पर्टिकुलर, किसी विशेष क्षेत्र में जो जीव अपने आप को उस जगह के रहने के अनुसार बनाता है, जैसे कि ऊंट ने अपने आप को ढाल लिया मरुस्थल में रहने के अनुसार। बात हुई थी ध्रुवीय भालू की, तो पोलर बेयर, पोलर बेयर ने अपने आप को ढाल लिया ध्रुवों में रहने के अनुसार, और आप लोगों ने और हमने अपने आप को ढाल लिया लॉकडाउन में घर में रहने के अनुसार। ठीक है, तो जो अपने आप को ढाल लिया परिस्थितियों के अनुसार जो बदल गया वो क्या हो गया? एडप्टेशन हो गया, ताकि चीजें सरवाइव कर सकें। वरना घर पर रहते रहते दिमाग बंदे का खराब, आपस में लड़ झगड़ करके एक दूसरे का सर ना फोड़ दें, इसलिए क्या हो गया? अडेप्टेशन कर लिया गया है। बात समझ में आ गई है? पहले तक मास्क पहन के निकलना, मुझे ध्यान है यार, कितना एयर पोल्यूशन हो जाए मैं मास्क नहीं पहन सकता था, लेकिन जब से ये लॉकडाउन की सिचुएशन और 2000 की चपत लगनी शुरू हुई ना, तब से 10 रुपए का मास्क बड़ा अच्छा लगने लगा। ठीक है, फिर मास्क पहनने में कभी कोई दिक्कत नहीं हुई। <laughs> समझ में आ गया? एडप्टेशन बोला जाता है ये। चलो जी, अगला प्रश्न बताइए क्या मिलेगा यहाँ पर। तो which of these is correct food chain, ठीक, which of this is correct food chain, जो सही फूड चेन बताई गई है यहाँ पर वो क्या होगा? फिश, फिश और केचप, गाय, स्लेक्टर्स हाउस या सुपरमार्केट, गाय, दूध, आदमी, आदमी, गाय, घास। कितने खतरनाक यहाँ पर इसने दे दिया यार। चलिए जी, तो सही जो सीक्वेंस बोली गई है वो क्या होगा?
खाद्य श्रृंखला जो सही मानी जाएगी, बताओ बताओ, सोच के बताओ, सी बता रहे हो। देखो कैसा है, या तो खाद्य श्रृंखला ऐसे चल रही है, ठीक है, या खाद्य श्रृंखला ऐसे चल रही है, हमें नहीं पता, एक सिंपल सीरीज सीक्वेंस होगी। गाय को बूचड़ खाने से सुपर मार्केट में भेजा जाए, ये खाद्य श्रृंखला नहीं होती है, ठीक है, ये गलत हो गया। मछली को फ्राई करके केचप में कन्वर्ट कर दिया जाए या केचप को फ्राई करके मछली में, ये गलत हो गया। गाय दूध पिएगी और फिर आदमी उस दूध को पिएगा, ठीक है। गाय क्या होगा, आदमी गाय को खाएगा और गाय घास खाएगी। तो यहाँ पर देख लेते हैं जो सही सीक्वेंस हमें मिल रही है वो कौन सी मिल जाती है, बिल्कुल सही है, यहाँ पर सी पॉइंट की ओर चल रहे हैं, सी पॉइंट बिल्कुल ठीक हमें मिल, नहीं, काउ मिल्क मैन, काउ ने मिल्क दिया और उसको फिर आदमी ने खाया, हाँ चलो ठीक है। तो सही खाद्य श्रृंखला क्या मिल रही है, बिल्कुल सही यहाँ पर पॉइंट दिया है, वो सी पॉइंट सही हमें मिलता है। गाय, ठीक है, गाय ने दूध दिया और फिर दूध को आदमी ने खाने का काम किया, तो खाद्य श्रृंखला का एक सीक्वेंस, एक सीरीज हमें मिलती है, ठीक है, इस प्रकार से एक सीरीज मिलती है। लेकिन अगर मैं रिवर्स की तरफ देखूं तो हम ये भी कह सकते हैं कि सबसे पहले घास को गाय ने खा लिया और गाय को किसने खा लिया, मानव ने खा लिया। तो अगर रिवर्स वाले में देखें तो ये भी कुछ हद तक सही माना जा सकता है, ठीक है। लेकिन फिलहाल यहाँ पर हम एक करेक्ट सीक्वेंस देखते हैं तो वो हमें से मिल जाएगा, ठीक। हाँ, बायोडाइवर्सिटी इज डिस्क्राइब्ड एज, बायोडाइवर्सिटी को क्या बताया जाएगा, the range of different species in an environment, एक पर्यावरण में अलग-अलग प्रकार के जो प्रजातियां रहती हैं। Influence of physical factor of an environment, एक पर्यावरण में उसके जो फिजिकल भौतिक कारक, मतलब कि बारिश है, धूप है, इनका क्या प्रभाव पड़ता है। Seasonal and daily changes of an environment, एक पर्यावरण में जो डेली चेंज हो जाती है उनका। पवन कुमार कह रहे हैं गुरुजी प्रणाम, पशुपतिनाथ की पावन धारा में आप सभी महाशिवरात्रि के पावन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद अनुराग जी। महादेव भोले भंडारी सबकी इच्छा पूरी करें, सबका कल्याण करें। इच्छाएं तो यार सबकी पूरी नहीं हो सकती हैं सभी, लेकिन कल्याण सबका हो सकता है, ठीक है। तो सबका कल्याण और सब पर कृपा बनी रहे और हम लगातार मेहनत और नई बुलंदियों को छूने की प्रयास कोशिश करते रहें, जिसमें भोलेनाथ हमारा साथ देते रहे। चलिए आगे करते हैं। Why the way species differ from another, तो आंसर बिल्कुल ठीक आ रहा है, ए मिल रहा है। Kiran Raj good evening, good evening.
चलो जॉब दिलवा दे भगवान वाला कह रहे हैं भैया जॉब दिलवा दो भगवान जी, हम एक सवा लीटर का क्या चढ़ाएंगे, दूध चढ़ाएंगे। <laughs> मध्य और मध्य मध्य प्रदेश से, अरे वाह पवन जी भाई बहुत बढ़िया। आंसर ए हमें मिल जाता है। पर्यावरण की क्या बोल रहा है, वातावरण जहां अलग अलग प्रकार की प्रजातियां मिलती है ना, वो जैव विविधता रहती है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं, अगले प्रश्न की ओर बात करेंगे। The arrow, arrow in food chain. देखो क्या होता है एरो, जैसे कि आपने बोला घास, घास को किसने खाया, घास को खाया बकरी ने, बकरी को किसने खाया, लोमड़ी ने, लोमड़ी को किसने खाया, बाघ ने। तो जो ये एरो बने रहते हैं ना कि घास, घास को कौन खा रहा है, घास को खा रहा है खरगोश, खरगोश को खा रही है लोमड़ी, फिर से लोमड़ी को खा लिया बाघ ने। घास, घास को किसने खाया, किसी कीट ने, कीट को किसने खाया, मेंढक ने, मेंढक को किसने खाया, सांप ने, सांप को किसने खाया, बाज ने। तो जो एरो बने रहते हैं, एरो का क्या मतलब रहता है? भोलेनाथ इस शिव, हाँ बिल्कुल, प्रिया ने बिल्कुल सही बोला। प्रिया जी देखिए, कर्म तो हमें ही करना पड़ेगा और सौ प्रतिशत कर्म हमें करना पड़ेगा। ठीक है, भोलेनाथ तो हमारे साथ हैं ही, लेकिन हमें भी क्या करना पड़ेगा, अपना संपूर्ण उस जॉब, उस अपने उद्देश्य के लिए समर्पित करना पड़ेगा, तभी हम किसी को, तभी हम किस्मत को कह पाएंगे कि वो हमारा साथ दे। ठीक, तो इसीलिए तैयार हो जाओ पूरे तरीके से, क्या करने के लिए, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही बोले, रिंकी ने सही बोला, मेहनत डबल कर दो भाई। तो यहाँ पर आंसर क्या बता रहे हैं, डी बता रहे हैं। तो बिल्कुल जो एरो बता रहा है वो एरो क्या बता रहा है, वो एरो बता रहा है जीवों के बीच ऊर्जा किस तरीके से जा रही है, ऊर्जा नष्ट हो रही है, थोड़ी पता चला हमें। क्वेश्चन को समझो तो भाई, क्वेश्चन को समझो तो। मूवमेंट ऑफ एनर्जी, ये तो आपको पता है दस प्रतिशत ऊर्जा नष्ट हो जाती है, ठीक है, लेकिन क्या मिलता है हमें, बिल्कुल क्या मिलेगा, ऊर्जा इस तरीके से पहुंच रही है, घास से आगे की ओर चल रही है। ठीक है, क्लियर। अगला पॉइंट देखेंगे, all energy in food chain, all energy in food chain originated from, जितनी भी फूड चेन है उन सब में जो ऊर्जा उत्पन्न होती है, ध्यान से समझ लेना, भोला सा क्वेश्चन दिखने में है भोला लेकिन नहीं है ये भोला भाला। ठीक है, क्वेश्चन क्या करता है, चक्रव्यूह बनाता है, घुमाता है, फंसाता है। बताइए क्या होगा इसका सही जवाब। एक खाद्य श्रृंखला में सभी ऊर्जा उत्पन्न कहाँ से होती है, पेड़ पौधों से, किसानों से।
इलेक्ट्रिक आउटलेट मतलब बिजली घर से या सूरज से। राहुल गांधी ने कौन सा <laughs> हाँ बात सही कह रहे हो भाई। चलो देखो भैया अनुराग, सबसे ज्यादा मीम किस पर बनते हैं ये भी ध्यान रख लो, ठीक है। अब आगे की बात करते हैं। तो खाद्य श्रृंखला में सभी ऊर्जा उत्पन्न होती है कहाँ से? तो बिल्कुल सही बात बोली है, वो उत्पन्न होती है सूर्य से, सूरज से, ठीक है। पेड़ पौधे तो केवल कन्वर्ट करते हैं यार, क्योंकि ऊष्मा को क्या बोला गया है, ना तो नष्ट किया जा सकता है ना ही उत्पन्न किया जा सकता है, बस इसे एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। बात समझ में आ गई है? आंसर डी आपको मिल जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? पेन कहाँ गया हमारा, गायब हो गया। Rabbits are important grazers maintaining some important grassland habitat, habitat if another, हाँ, another catastrophe world to reduce rabbits population, what would happen? खरगोश क्या करता है? खरगोश चारागाह के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये मैदानों को बनाए रखता है, लेकिन अगर खरगोश की आबादी खत्म हो जाएगी तो क्या होगा? चलो तो बताइए अगला पॉइंट। अनुराग ने डी बता दिया है, ओके, रिंकी ने डी बता दिया है, वेरी गुड। बाकी भी भाई जल्दी से बताना है यार क्वेश्चंस को, जल्दी से बताना है क्वेश्चंस को, और क्लास भी कंटिन्यू करनी है। रूपम यादव भी डी बता रहे हैं, तो क्या हो जाएगा? तो सही जवाब क्या मिल रहा है? घास के मैदानों पर पेड़ और झाड़ियों का आक्रमण किया जाएगा। क्या बोल रहा है? The grassland would invade by the grass and shrub, important grassland butterflies would be lost, there would be more grass for the survive rabbits, या ऑल ऑफ द अबव। चलिए आंसर तो मुझे भी डी लग रहा है, एक बार फिर भी हम देख लेते हैं कि क्या होने वाला है। तो देखो सिंपल सीधा सा पॉइंट है, जो रैबिट की प्रजाति अगर वो नष्ट कर दी जाए तो क्या होगा? मैदान पर पेड़ और झाड़ियों का हो जाएगा, का बहुत बड़ी तादाद हो जाएगी। नहीं, ऐसा तो नहीं होगा कि पेड़ों की तादाद बढ़ जाएगी, तो पेड़ों की वजह से ये क्वेश्चन गलत हो गया। Important grassland butterfly would be lost, तो बटरफ्लाई, ठीक है, जो क्या हो जाएगा, बटरफ्लाईज वुड बी लॉस्ट, तो ये भी गलत हो रहा है। बटरफ्लाई कैसे नष्ट हो जाएँगे यार, ये भी ध्यान रख लेना। रिंकी, हाँ बिल्कुल वही मैं बता रहा हूँ यहाँ पर।
<laughs> पढ़ते पढ़ते पेन गायब हो गया। चलो, तो बटरफ्लाई लॉस नहीं होंगी। अगर हमारे फूल नष्ट होते हैं ना, तो पेड़ पौधों के फूलों के नष्ट होने से बटरफ्लाई पर नुकसान पहुंचता, केवल रैबिट के नष्ट होने से नहीं। ठीक है, अगर ये नहीं है और अगर ये नहीं है तो ये भी नहीं होगा। लेकिन अगर इनकी तादाद, खरगोश की तादाद कम हो रही है तो क्या हो जाएगा? More grass for the survivor rabbits. जो जीवित खरगोश है ना उनके लिए घास बहुत ज्यादा बचेगी। बात समझ में आ गई यहाँ तक? रिंकी बताओ यहाँ पर, अनीता ने बोल दिया यहाँ पर, प्रेम कुमार बोल रहे हैं ऊपर के सभी। अब समझ में आ गया है क्यों? क्योंकि अगर खरगोश नष्ट होने लगेंगे तो पेड़ ज्यादा हो जाएंगे, ये तो नहीं कहा जा सकता है। तितलियां, तितलियां समाप्त हो जाएंगी, ये भी गलत मिलता है हमें। तो जब तितलियां समाप्त हो जाएंगी गलत है, तो डी तो वैसे ही हट गया। एक बात मान के चलो, अगर एक भी गलत हो गया तो डी हट गया, दो सही हो गए तो ऑल ऑफ द अबव आ गया। ठीक है, तो इसलिए आंसर सी यहां पर हमें मिलेगा। हाँ, लग रहे थे, लेकिन बहुत बार जो लगता है वो होता नहीं है। अ फूड वेब, एक खाद्य वेब, वेब का मतलब जाल, एक खाद्य जाल क्या होता है? It made by a food spider, एक फूड स्पाइडर खाद्य मकड़ी के द्वारा बनाया जाता है। Shows the number of organism in a habitat, एक आवास में रहने वाले जीव कितने सारे हैं उनको दिखाता है। ओनली शोज इंपॉर्टेंट एनिमल, केवल महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट एनिमल जो होंगे। अब ये इंपॉर्टेंट कौन होते हैं, भगवान ही जाने कौन इंपॉर्टेंट है उनके पास होगा। रचना चौधरी शेर पर सवार होके आ गई हैं भाई, बहुत बढ़िया। अनीता कह रहे हैं यस सर, रैबिट ट्री थोड़े ना खाता। हाँ बिल्कुल अनीता जी। अच्छा, शोज हाउ फीडिंग रिलेशनशिप और इंटरलिंक, कैसे एक दूसरे से रिलेशनशिप मतलब कैसे एक दूसरे से रिलेट होते हैं, कैसे इंटरलिंक्ड होते हैं, इसको शो करता है। फूड वेब डी, सोचो सोचो भाई सोचो, फूड वेब क्या होगा। चलो तो आंसर की ओर चलेंगे, आंसर क्यों चलेंगे, आंसर क्या मिलेगा? फूड वेब, फूड वेब मतलब जैसे घास, घास को खाया किसी कीट ने, कीट को खाया किसी मेंढक ने, मेंढक को खाया किसी सांप ने, सांप को खाया एक बाज ने। कीट को कौन खा गया? कीट को खा गया कोई चिड़ैया, चिड़ैया को खा गया सांप, या चिड़ैया को खा गया बाज। ठीक है, घास, घास में फिर से अगर यही लिखें कि घास ये हो गया, चूहा चूहे को खा गया सांप, या चूहे को खा गया बाज। ठीक है, ये तो मैं छोटे छोटे की बात कर रहा हूँ, इसमें आप भेड़ बकरी कुत्ता बिल्ली सब कुछ डाल सकते हो। मतलब क्या बता रहा है, बता रहा है एक दूसरे को कैसे कैसे कौन कौन खाता है। ठीक है, ये यहाँ पर बता रहा है, तो इसलिए क्या आ गया यहाँ पर आंसर हो गया है D, it shows how feeding relationship. Feeding मतलब एक दूसरे पर कैसे निर्भर करते हैं, कैसे एक दूसरे को खाते हैं, यह क्या शो करता है। अब यहाँ तो भाई रिलेशनशिप का रिश्ते कर दिया इसने, निर्भरता कर लेना वो ज्यादा अच्छा शब्द रहेगा। निर्भरता, खाद्य निर्भरता को शो करता है ये। ठीक है, क्लियर हो गया। इसलिए बार बार मैं इंग्लिश में पढ़ रहा था रिंकी जी। हाँ, हिंदी में तो थोड़ा सा यही लिखा हुआ है कि रिश्ता कैसे खिलाया जाता है, तो रिश्ते को पहले ऐसे चाशनी में घोलो, चाशनी में घोल के रिश्ते को सामने वाले को परोस दो, वो रिश्ता खा जाएगा। <laughs> ऐसा हो जाएगा यहाँ पर। <laughs> लेकिन देखो चीजें ध्यान रखना, बेसिक आज जो क्वेश्चन वो इंग्लिश में थे, गूगल ने काम चलाओ हिंदी, जो होते नहीं है जुगाड़ू हिंदी बना देना, वो जुगाड़ू हिंदी बना दी है इसकी। ठीक है, क्लियर। आगे कंटिन्यू करते हैं, अगले प्रश्न की ओर देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन, यहीं पढ़ लेते हैं। Which of which of the these are not completed by the plant. निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा होगा जो पौधों के द्वारा कंप्लीटेड नहीं किया जाएगा। ठीक है, इंग्लिश में ही पढ़ना ज्यादा ठीक है क्योंकि हिंदी में थोड़ा सा इसने खराब कर दिया है। Not competed by the plant, ठीक, जिससे पौधे कंपीट नहीं करेंगे, जिससे पौधे लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगे, उनकी बात करें, प्रतिस्पर्धा नहीं करेंगे। तो यहाँ पर मैं ही आंसर बता देता हूँ, वो आपको मिलेगा वार्मथ। ठीक है, वार्मथ की वार्मथ मतलब पृथ्वी का एक तरीके से गर्म होना, इससे संबंध हम लगा सकते हैं। ठीक है, वार्मथ गर्म होने से संबंध लगा सकते हैं। अगला, many pesticides are stored in animals body fat. बहुत सारे पेस्टिसाइड मतलब कीटनाशक क्या होते हैं, जानवरों के फैट वसा जो उनका शरीर में चर्बी होती है उसमें इकट्ठा हो जाते हैं। If a pesticide got into the lake, अगर वो पेस्टिसाइड समुद्र में मिल जाए, which organism would have the highest level, तो किस जीव में सबसे ज्यादा मिलेंगे वो, किसमें, ईगल में, माइक्रोस्कोपिक प्लांट्स में, फिश मछलियों में या माइक्रोस्कोपिक एनिमल्स में। ठीक है, पहले तो इसने ये स्टेटमेंट दिया कि बहुत सारे कीटनाशक जो हम इस्तेमाल करते हैं वो जानवर जब उन घास को, उन पानी को पीते हैं तो उनके शरीर में चर्बी के तौर पर इकट्ठा हो जाते हैं। ठीक है, अ, <laughs> अब पिंकी जी चले कोई नहीं है, फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ ना सारी चीजें करने की। तो बोला है कि if pesticide got into lake, अगर देखो ये यहाँ से नहीं है, ये ये है, यदि एक कीटनाशक झील में मिला दिया जाए तो किस जीव का में सबसे उच्चतम स्तर होगा। यहाँ से ऑप्शन ठीक कर लेना, मैं इसको ठीक ही कर लेता हूँ, फिर आप बोलोगे सर जी वहां पर पांच पांच ऑप्शन है, तो पांच पांच ऑप्शन नहीं है, ये लो चार चार ऑप्शन आ गए। ठीक है, तो आंसर देख लेते हैं यहाँ पर, आंसर क्या होगा? बिल्कुल आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, माइक्रोस्कोपिक प्लांट्स में। ठीक है, जो पानी में उगने वाले पेड़ पौधे होंगे उन पेड़ पौधों में सबसे ज्यादा मात्रा में वो कीटनाशक पाए जाएंगे, फिर उन कीटनाशकों को जो उन पेड़ पौधों को जो खाएगा उनमें कम पाए जाएंगे। ये बात समझ में आ गई यहाँ तक? क्यों बी बोला गया है? प्रिया जायसवाल ने प्लांट बोल दिया था, अनीता ने भी बी बता दिया है। ठीक है, तो चलो बातों के साथ साथ ना सेशन को शेयर भी कर दिया करो पहले ही, और समय याद रख लेना, रोज क्लास चलती है। कब चलती है? चार बजे क्लास लेता हूँ। SuperTET का फॉर्म भर दिया है, फ्री टेस्ट सीरीज आ चुकी है उसकी Unacademy एप्लीकेशन पर, लास्ट में बताऊंगा मैं कैसे प्राप्त करनी है। ठीक, और उसके अलावा SuperTET की क्लास शाम को आठ बजे चलेगी, थ्योरी के साथ करा रहा हूं मैं आज, आज तो थ्योरी ही होगी। ठीक है, तो थ्योरी वालों याद रख लो, शाम को आठ बजे कक्षा होने वाली है। ठीक, biggest impact are made on environment by, biggest impact are made on environment by, पर्यावरण का सबसे ज्यादा प्रभाव किस पर पड़ता है? सबसे बड़ा प्रभाव पर्यावरण का किस पर पड़ता है, किसकी वजह से पड़ता है, सॉरी किस पर पड़ता है? आ, सबसे बड़ा प्रभाव पर्यावरण, पर्यावरण पर किसके कारण पड़ता है, इसको सही कर लो, किसके कारण पड़ता है। ठीक है, आंसर देखेंगे, बताइए आंसर क्या मिलेगा। ये लो जी, आप लोगों के लिए करेक्शन भी कर दिया मैंने। और बताओ अब, अंजलि ने कुछ बोला है, प्लीज सर अर्जेंटली बी एस दो हजार सात में किया जब बीएड का।
अ, अंजलि क्या बोल रहे हैं आप, एक मिनट मैं देख लेता हूँ। अर्जेंट में आपने बीएससी 2017 में की थी, ठीक है, बीएससी 2017 में की, लेकिन जब बीएड किया तो पता चला। अच्छा, नहीं उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा अंजलि जी, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो क्या बोल रहा है, सबसे बड़ा प्रभाव जो पड़ेगा वो किसकी वजह से, मानवीय हस्तक्षेप की वजह से पड़ेगा। ये किसकी वजह से पड़ेगा, मानवीय हस्तक्षेप के कारण यह हमें मिल जाएगा। तो आंसर क्या मिल जाता है, वो 14 का ए मिल जाता है। अगला point, which of the following would represent an ecosystem, एक पारिस्थितिकी तंत्र को कौन प्रदर्शित करता है? एक झील, अ फिश टैंक, एक मछली घर मतलब फिश टैंक मिलेगा, या एक प्रेयरी। प्रेयरी का मतलब है ये प्रेयरी घास की बात कर रहा है, प्रेयरी घास के मैदान की बात कर रहा है, या ये सभी all of the above. Answer क्या मिलेगा? रिंकी, आज शाम को मैंने आपको बोला है इस्लाम धर्म का उदय, इससे संबंधित अच्छे अच्छे मतलब मजेदार कहानी सुनाने वाला हूं मैं आपको, ठीक है। इस्लाम का उदय और भारत में मुस्लिम आक्रमण, मजा ही आ जाएगा। लेकिन फिर से कह रहा हूं, खाना पीना खा के आना, हमले को बचाना है हमें। चलो, निम्नलिखित में से कौन सा एक पारिस्थितिकी तंत्र का प्रतिनिधित्व करेगा? तो बिल्कुल ठीक है, आंसर है ये सभी। भैया लेक भी पारिस्थितिकी तंत्र है, टैंक भी है, प्रेयरी ग्रासलैंड भी पारिस्थितिकी तंत्र हमें मिल जाता है, ठीक है। अगला पॉइंट हम देखेंगे यहाँ पर, मेरा 14 नंबर क्वेश्चन ही चल रहा है, अरे वाह बहुत ही बढ़िया। 16 नंबर क्वेश्चन आ चुका है, एक पारिस्थितिकी तंत्र में सभी नॉनवेज क्या बोल रहा है? All the non living part, ओहो नॉन वेजिंग भाग बताओ जरा कैसी बात करता है ये। नॉन लिविंग पार्ट मतलब निर्जीव, ठीक है, निर्जीव भागों में non living parts of ecosystem are referred as, निर्जीव भागों को क्या कहा जाता है? कम्युनिटी कहा जाएगा, अबायोटिक फैक्टर कहा जाएगा, बायोम कहा जाएगा, बायोटिक फैक्टर कहा जाएगा। बताइए क्या इसका आंसर होगा, बताइए क्या इसका आंसर होगा। और भाई इतने कम वॉचिंग क्यों चल रही है, मतलब कहाँ चले गए लोग ये?
क्या बोल रही हैं रिंकी सर, हम सबके लिए बताना तब, अच्छा तब खाते हैं। <laughs> कोई नहीं कोई नहीं, आंसर बताओ आप। तो सही जवाब है अबायोटिक। इसको अगर किसी ने गलत कर दिया ना तो मैं बोलूँगा उसको कि वो भैया तैयारी को ढंग से कर ले, सीरियसली कर ले। इतना आसान क्वेश्चन गलत किसी को नहीं करना है, ठीक है। चलो अगला पॉइंट देखेंगे क्या मिलेगा। Which of the following would be biotic factor in an ecosystem. एक इकोसिस्टम का बायोटिक फैक्टर, देखो ये बायोटिक अबायोटिक मैं कितने बार पूछता हूं और हर बार एक नया तरीका हो जाता है क्वेश्चन पूछने का, इसलिए एग्जाम में कभी भी <laughs> नॉन लिविंग नॉन वेज, हाँ, इसलिए एग्जाम में कभी भी क्या करना, देखना कि क्वेश्चन को कितने विविध प्रकार से पूछ लेता है यार वो, ठीक है। Which of, uh, which of the following would be biotic factor of an ecosystem, तो आंसर बिल्कुल ठीक है बैक्टीरिया। कभी-कभी माइक्रोब्स दिखा, लिखा हुआ मिल जाता है, क्या होगा बैक्टीरिया। प्रेमचंद जी, चलिए प्रेम से बोलो, ठीक है। चलो भैया प्रेमचंद जी आप भी आए, ठीक। अजय सेन, महाशिवरात्रि की आपको भी शुभकामनाएँ बहुत बहुत। पहली क्लास है अजय जी, स्वागत करते हैं आपका, लेकिन क्लास तो आधी निकल चुकी है, कोई बात नहीं है, देर है दुरुस्त है बोला जाएगा। कल से चार बजे आइएगा, अगला प्रश्न आंसर आप बताएँगे। The type and numbers of species in given area, ठीक है, in given area is most greatly determined by the areas. मतलब किसी भी एक क्षेत्र में दिए गए, किसी भी एक दिए गए क्षेत्र में प्रजातियों के प्रकार और संख्या किस पर निर्भर करती है। ऊपर देख लेना यहाँ पर बायोटिक फैक्टर, प्रेसिपिटेशंस तेजी नहीं है, प्रेसिपिटेशंस वर्षण कहा जाता है, ठीक है, क्लाइमेट या बायोडायवर्सिटी पर। आंसर बताएँगे क्या होगा। किरण राज, शालिनी जी, चलो आंसर की बात कर लेते हैं तो आंसर होगा बी पॉइंट। क्या बोल रहा है, the type and numbers of species in given area is mostly determined by the area. तो वो उस क्षेत्र में क्या होगा, प्रेसिपिटेशंस, बारिश कितनी ज्यादा हो रही है उस पर निर्भर करेगा, ठीक है, वर्षण पर निर्भर करेगा, क्योंकि आपको पता है जिस जगह पर वर्षा ज्यादा होती है वहाँ बायोडायवर्सिटी बहुत ज्यादा होती है, ठीक, ये आप जानते हैं। वर्षण पर कैसे करे, निर्भर करेगा, तो वर्षा ज्यादा होगी तो उसी के ही अनुपात में वहाँ पर क्या हो जाएगी, जैव विविधता भी ज्यादा हो जाएगी। बात समझ में आ गई है रचना चौधरी?
हाँ बिल्कुल रश्मि जी सही कह रहे हैं। ये अपने आप को क्या करते हैं, खरगोश समझते हैं, एक बार में सारा भाग लेंगे, आराम आराम से करना चाहिए था जबकि। चलो अगला, Abiotic factor efforts an ecosystem and includes all of these except. Abiotic factors effort an ecosystem and includes, अजैविक कारक एक पारिस्थितिकी तंत्र को प्रभावित करते हैं जिसमें क्या शामिल होता है, बताओ, बताइए क्या होगा यहाँ पर। <laughs> चलो आंसर की बात कर लेते हैं, क्या आंसर मिलेगा हमें। सेशन पसंद आया तो लाइक वाइक करते रहा करो यार। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आंसर मिलेगा B point, nitrogen fixing bacteria. Abiotic effort of ecosystem and include all of these except. Okay, except बोला गया है, ठीक है। नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया क्या बोला गया था इसमें, क्या बोला था, अजैविक कारक, और ये नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया क्या हो गए हैं, ये हो गए हैं जैविक कारक। समझ में आ गई है बात? हाँ भाई समझ में आ गई है बात यहाँ पर, तो ये चीज याद रखते हुए चल लेना। अगला, the most important single factor affecting the biosphere, सबसे महत्वपूर्ण अकेला फैक्टर जो पूरे बायो, बायोस्फीयर, पूरे परितंत्र को प्रभावित कर देता है। इतनी ताकत होती है इस अकेले बंदे में। क्या बात, अनुराग नींद खूब आ रही है, तो इसका मतलब उद्देश्य और लक्ष्य थोड़ा कहीं पीछे छूट रहा है, क्योंकि अगर उद्देश्य पर नजर है, जुनून अगर बनाओगे तो नींद आएगी, लेकिन आप सोओगे नहीं, तैयारी करोगे। मुझे ध्यान है यार 2013-14 के आसपास की बात चल रही थी, मैं प्रिपरेशन कर रहा था उस समय सिविल की, तो मेरे को सपने पर भी आर्टिकल्स याद सुन दिखाई दे रहे थे, ठीक है। तो वो बड़ा अजीब सा वाक्य हुआ मेरे साथ उस समय पर कि मैं पॉलिटी के आर्टिकल्स जो इम्पोर्टेंट है वो सपने में रिपीट कर रहा हूँ, दोहरा रहा हूँ, ठीक। तो ये कुछ चीजें मिल जाती हैं। तो खैर यही आपको भी करना है, आपको हमेशा अपना दिमाग इस तरीके से फोकस्ड करना है कि आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सको, उससे पहले ना सो और ना थको, ठीक है। लेकिन इंसान का शरीर है, थकेगा भी सोएगा भी, लेकिन अपने आप को इतना मजबूत आपको बनाना है। पॉइंट देखेंगे अगला, बिल्कुल ठीक है, सोलर रेडिएशन। आंसर क्या है, जैव विकिरण की हम बात करते हैं, नहीं जैव समुदाय नहीं आएगा यहाँ पर। सिंगल फैक्टर जो अफेक्टिंग द बायोस्फीयर, जो पूरे बायोस्फीयर को प्रभावित कर देता है, वो कौन सा मिलेगा हमें, वो सोलर रेडिएशन हमें मिल जाता है, ठीक है। आंसर देख लेते हैं, इसको मैं करेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पर, कहाँ गया, हाँ चलिए अगला पॉइंट, सामूहिक रूप से प्रकाश, तापमान और नमी जैसे भौतिक कारक जो किसी जीव के जीवन और अस्तित्व को प्रभावित करते हैं क्या कहलाते हैं? बताओ आगे अब आप। बायोटिक environment, इकोसिस्टम, नीच या अबायोटिक environment. ये आला नहीं है, ये निकेत कहा जाता है इसको। नीच को हिंदी में निकेत कहा जाता है। मोहम्मद जी, कौन है मोहम्मद हानिफ? मोहम्मद हानिफ भाई कैसे हो सर? पता नहीं बुक में। <laughs> मोहम्मद हानिफ, बुक में नशा इतना होता है कि पढ़ते पढ़ते नींद भी आ जाती है, और अगर उसी नशे को आप झेलना सीख गए तो जिंदगी भी संवर जाती है। तो ये आप पर निर्भर करता है कि आप ये किताबों से होने वाले नशे से सो जाते हो या क्या करते हो, किस्मत को जगा देते हो। ठीक है, तो चलो आगे देखते हैं। ठीक, तो आंसर है इसका डी, बायोटिक अबायोटिक environment. बिल्कुल ठीक है, वही है ना, एक क्वेश्चन बार बार अलग अलग तरीके से पूछा जाए तो अबायोटिक environment मिलता है ये। अगला point, question number 22, the rate of photosynthesis carried by plant living in a body of water depends up to. ठीक है, तो क्या मिलेगा हमें इसका जवाब? बोल रहा है कि पानी में रहने वाले पेड़ पौधों के द्वारा प्रकाश संश्लेषण की दर किस पर निर्भर करती है? प्रकाश संश्लेषण की दर किस पर निर्भर करती है? पानी की ऑक्सीजन की मात्रा पर, पानी की शरीर की ऊंचाई पर, मतलब पानी कितना ऊंचा है ये, प्रकाश की मात्रा, पानी की ऊंचाई के बजाय ये लिख लेना, पानी की गहराई पर, पानी में जो मात्रा प्रवेश करती है उस पर, या पानी में नाइट्रोजन कितनी उपस्थित है इस बात पर। तो बताइए क्या होगा यहाँ पर आंसर, जल्दी बताना है आंसर को, आपको जवाब देना है। अजय सिंह डी बता रहे हैं, रिंकी ने डी बता दिया, अमिता ने सेकंड का डी बता दिया है। ठीक है, यूपी वाले भैया आंसर भी बताना है यहाँ पर। चलो बिल्कुल ठीक है, मैंने आपको पहले ही बताया था, शुरुआत के क्वेश्चंस में ये बात हो गई थी कि समुद्र में जो पानी गहराई तक जाता है वो लगभग 200 मीटर गहराई तक जाता है, इसीलिए इस 200 मीटर गहराई के अंदर ही प्लैंकटन्स भी मिलते हैं, कोरल रीफ भी पाए जाते हैं। कोरल रीफ 200 से ज्यादा, 400-500 है, 2 किलोमीटर 3 किलोमीटर गहराई तक नहीं मिलते हैं। ठीक है, अगला पॉइंट देख लेते हैं।
Which of the following would not be included in a descriptions of organism niche? जीव निकेत में कौन सा शामिल नहीं होगा? क्या होगा? ट्रॉपिक्स लेवल, एक स्तर, दूसरा स्तर, तीसरा स्तर, उसका रंग, ह्यूमिडिटी आर्द्रता या रिप्रोडक्शन प्रजनन, बताइए क्या शामिल नहीं होगा। पोल सेंड करेंगे, पोल देखेंगे यहाँ पर। चलो तो आंसर देख लेते हैं यहाँ पर। आंसर है बी, रंग। रंग थोड़ी कुछ निर्भर करेगा, ठीक है, रंग थोड़ी निर्भर करता है, ठीक। यहाँ तक का पॉइंट क्लियर हो गया यहाँ पर, ठीक है। रंग नहीं रहेगा, लेवल स्तर का पता रहेगा, पोषक स्तर कितने, दो चार छह आठ दस, ठीक है, कितनी आर्द्रता है, रिप्रोडक्शन कितना चल रहा है, मतलब जीवों की संख्या कितनी है, सब कुछ रहेगा, लेकिन कलर शामिल नहीं होता है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा देश भारत के साथ भूमि साझा नहीं करता? भूटान, बांग्लादेश, ताजिकिस्तान या नेपाल? क्या रहेगा आंसर? ये समझ में नहीं आया रिंकी। देखो निकेत क्या होता है, पहले तो यही समझ लो क्या होता है निकेत। निकेत का मतलब होता है एक क्षेत्र विशेष जहां पर जो जीव रहते हैं, ठीक है। निकेत एक एरिया होता है, वो एरिया जहां पर वो पर्टिकुलर जीव रहता है, जैसे कि सुंदरवन डेल्टा में रॉयल बंगाल टाइगर रहता है, या गिर के वन में कौन रहता है, गिर के वन में रहते हैं ये क्या नाम है इनका, एशियाटिक लायन रहते हैं, तो वो उनका निकेत है। उस निकेत में कितने स्तर होंगे, मतलब उनके खाने के कितने स्तर होंगे, ये भी निर्भर करेगा। उस निकेत में ह्यूमिडिटी कितनी है, आर्द्रता क्या होनी चाहिए, वो भी निर्भर करता है। शेरों के या पेड़ पौधों के रिप्रोडक्शन का टाइम भी निर्भर करता है, लेकिन कलर का कोई मैटर नहीं है यहाँ पर। आप समझ में आया रिंकी? आप समझ में आया रिंकी पाल जी? बताइए। हाँ अजय सेन, निकेत समझ में आ गया, निकेत समझ में आ गया सब लोगों को, बिल्कुल। अच्छा रिंकी दो दो है हमारे पास, क्या बात है। रिंकी पाल, रिंकी अहिरवार, भाई बहुत बढ़िया। अब अगले प्रश्न का आंसर ताजिकिस्तान मिलता है, बिल्कुल आपको पता है। भूटान, बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान, चीन, म्यांमार, अफगानिस्तान, ये भारत के पड़ोसी हैं जो हमारे साथ सीमा साझा करते हैं। ताजिकिस्तान सीमा साझा नहीं करता है। तो क्लियर हो गया यहाँ तक। तो ये कुछ आज के प्रश्न मिल रहे थे। फिर से बता दूं, सी TET के लिए, सॉरी SuperTET के लिए T twenty SuperTET series आ रही है जूनियर हाई स्कूल टीचर्स के लिए, फ्री फ्री फ्री, फिर से बोलना पड़ेगा ना, फ्री फ्री फ्री।
फ्री टेस्ट सीरीज आ रही है, कहाँ पर मिलेगी आपको? Unacademy का ऐप डाउनलोड करो, वहाँ पर मिलेगी। Unacademy का ऐप से आप यहाँ पर से लिंक मिलेगा। Hello Teachers के कम्युनिटी पोस्ट से आपको लिंक मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और अगर कहीं ना होना यार तो टेलीग्राम चैनल पर जा करके देख लो, इतना तो कर सकते हो, वहाँ से लिंक मिल जाएगा आपको। लिंक पर क्लिक करो और एनरोल्ड हो जाओ। अगर कहीं कोई कोड पूछे आपसे तो कोड आपको पता है क्या यूज कर लेना है, M S M code use कर लेना है, फ्री के लिए भी, टेन परसेंट डिस्काउंट के लिए भी, ठीक है। अब इसके अलावा क्या करना है, सेशन पसंद आए तो लाइक शेयर करो, अपने दोस्तों के संग सब्सक्राइब करो चैनल बिल्कुल दबा के, ठीक। Hello Teachers ऑफिशियल चैनल ये मिलता है, मेरा टेलीग्राम चैनल मेरे नाम से आपको मिल जाएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगली क्लास में शाम को आठ बजे। खा पी करके तैयार रहना, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। Thank you very much, have a nice day, take care and bye bye. Har Har Mahadev.